Hello everyone, welcome to abhipedia. I hope you all are doing great. My name is Akshay Soni, your reasoning mentor. और जैसा कि आप सभी को पता है कि SSC CGL 2024 के लिए एग्ज़ाम्स की जो है नोटिफिकेशन आ चुकी है। अभी जो है एग्ज़ाम को फिल करने के, फॉर्म को फिल करने की डेट्स चल रही हैं, तो आप भी टाइम से इसको फॉर्म को फिल करें। आपको पता है कि 17,728 जो है नंबर ऑफ़ पोस्ट हैं, तो बहुत सारी बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। पिछले साल से ज़्यादा इस बार पोस्ट आई हैं, तो आप भी अपने जो है तैयारी को शुरू कर दें अगर आपने अभी स्टार्ट नहीं किया। और Reasoning का जो हमारा जो साथ में तैयारी है वो मेरे आप साथ कर सकते हैं, जिसके लिए आपको क्या करना है, सिंपली हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है और बेल आई बेल आइकन को ऑल पे जो है उसमें सेट कर देना है, ताकि कोई भी हमारी वीडियो जो है अपलोड हो रही है, कोई भी Reasoning की वीडियो अपलोड हो रही है, कोई भी अलग जो है आपको अपलोड हो रही है वीडियो, और जो भी सब्जेक्ट है डिफरेंट सब्जेक्ट की वीडियो अपलोड हो रही है, तो वो कोई भी आप वीडियो मिस ना करें, कोई भी क्लास आप मिस ना करें, ठीक है। तो आपकी तैयारी के लिए मैं आपके लिए एक नया इसमें जो क्लास लेके आया हूँ, that is सिलॉग्स syllogism. इसका सेकंड पार्ट आज हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। ये लेक्चर 11 है। I hope आपने पिछले 10 लेक्चर्स को ऑलरेडी व्यू कर लिया है, ऑलरेडी गो थ्रू कर लिया है। जो भी इसमें टिप्स एंड ट्रिक्स आपको बताई गई हैं उसको आपने फॉलो कर लिया है, ठीक है। Reasoning क्योंकि आपको पता है कि ये जो है इजी से लेके मॉडरेट लेवल का इसमें एग्ज़ाम आता है, तो आपको एग्ज़ाम की तैयारी को, आपकी एग्ज़ाम की तैयारी कहाँ तक स्टैंड कर रही है वो हम इसमें साथ में करेंगे। और क्योंकि मैंने इसमें जितने भी लेक्चर्स हैं ऑलरेडी हमारे वैसे चैनल पे अपलोडेड हैं, बट फिर भी मैं फिर से आपको इन लेक्चर्स को फिर से लेके आया हूँ। डिफरेंट क्वेश्चंस है और आपको जो भी कॉन्सेप्ट्स और टिप्स एंड ट्रिक्स मैं आपको बता रहा हूँ वो आप फॉलो करते रहें। और मैं आपको इसका इस तरह से बता देता हूँ कि आपको Reasoning जो है आपको कहीं से भी और जगह से करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सिंपली क्या करेंगे आप मेरी जो भी लेक्चर्स यहाँ पे पोस्ट हो रहे हैं उनके थ्रू ही आप कर पाएंगे, क्योंकि आपको मैं एक जो है तरीका बता दूंगा कि किस तरह से आपने एग्ज़ाम को अटैम्प्ट करना है, कितने टाइम में आपको अटैम्प्ट करना है, ये सारी चीज़ें, ठीक है। तो ये जो आपका जो सिलॉक्स की सेकंड जो इसमें पार्ट है ये एमसीक्यू सेशन है। मतलब हम क्या करेंगे, एमसीक्यूज को इसमें डिस्कस करेंगे। प्रीवियस सेशन जो बेसिक कॉन्सेप्ट्स का था, इस सेशन में हम सभी क्वेश्चन को करेंगे। तो आप भी साथ ही साथ अपने ट्राई करते रहें क्वेश्चन को। और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक कर लें, शेयर कर लें। और एक इन्फॉर्मेशन मैं आपको देना चाहता हूं कि अगर आपको कोई भी किसी भी टीचर से डाउट है कि किसी सब्जेक्ट के, के लिए आप चाहते हैं कि मैं डायरेक्टली टीचर से पूछना, तो आप हमारे व्हाट्सएप कम्युनिटी ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, इसका लिंक आपको बायो में मिल जाएगा। तो सबसे पहले यहाँ पे क्वेश्चन अवेलेबल है, देखिए यहाँ पे स्टेटमेंट दी गई है, कंक्लूजन दिए गए हैं और आंसर दिए गए। हमें क्या करना है, इनमें से आंसर में से बताना है कौन सा सही है। इसमें तीन कंक्लूजन है। यूजुअली क्या होगा, आपको तीन कंक्लूजन का क्वेश्चन भी बन सकता है, दो कंक्लूजन का क्वेश्चन भी बन सकता है। जैसे कि यहाँ पे गिवन है ऑल कीज आर लॉक्स, जितने भी कीज हैं वो सारे लॉक्स हैं, तो आप के और एल से इसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं। नो लॉक इज टॉय, कोई भी लॉक टॉय नहीं है। And all bags are toys, जितने भी बैग्स हैं वो टॉयज हैं। अब आप देख सकते हैं इसमें कि रिलेशन क्या बना है, दोनों तरफ से पूरा नेगेटिव और K to L lock, key to lock, इसमें जो रिलेशन बन रहा है बन रहा है ऑल एंड सम का, बाहर से क्या बनेगा सम का। Similarly bag to toy, all and some, बाहर से अंदर सम। तो कंक्लूजन देखते हैं। कंक्लूजन जैसे कि इसमें दिया नो बैग इज की, कोई भी बैग की नहीं है, तो आपको पता है कि टॉय पूरा नेगेटिव है लॉक के लिए, तो टॉय नेगेटिव है पूरा की के लिए भी। सिमिलरली बैग जो है क्योंकि टॉय के अंदर है तो उसका सब पार्ट बन रहा है, जब पूरे जो है टॉयज नेगेटिव है तो बैग भी क्या होगा, नेगेटिव ही होगा, ठीक है, लॉक के लिए एज वेल एज की के लिए। तो ये जो होगा आपका पहला कंक्लूजन, ये सही बनेगा। सेकंड है सम बैग्स आर कीज, कुछ बैग्स कीज हैं, नहीं, ये तो पूरा नेगेटिव रिलेशन में, तो ये गलत है। सम टॉयज आर कीज, कुछ टॉयज कीज हैं, तो टॉयज का कीज के लिए पूरा नेगेटिव रिलेशन बने, जैसा कि आपका लॉक के लिए वैसा ही इसके सब पार्टिकल सब पार्ट के लिए रहेगा, तो ये भी गलत। तो क्या आएगा इसमें, ओनली वन फॉलो। अब देखिए एक और चीज़ यहाँ पे मैं कहना चाहता हूँ, नन फॉलो का मतलब है कि इन जो भी इसमें है कोई भी फॉलो नहीं कर रहा। नन ऑफ दीज का मतलब है इन गिवन ऑप्शन में से कोई नहीं, ठीक है। तो ध्यान रखना है आपको कौन सी ऑप्शन को टिक करना है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन ये आपके सामने है, इसमें भी नन फॉलो भी गिवन है, वन टू थ्री भी गिवन है, वन भी गिवन है, टू भी गिवन है, वन एंड टू भी गिवन है। तो हम देखते हैं इसमें से क्या क्वेश्चन दिया गया। सम पिक्चर्स आर बैंड्स, कुछ pictures bands, sorry all pictures are bands, कुछ और सारी पिक्चर्स जो हैं बैंड्स हैं, and some bands are chairs, तो ये चेयर का रिलेशन इस तरह से है, some chairs are tables, some bands are chair and some chairs are tables, तो इस तरह से इसमें रिलेशन है। अब इसमें कंक्लूजन देखिए, सम टेबल्स आर बैंड्स, कुछ टेबल्स बैंड्स हैं, रिलेशन नहीं पता, तो कंक्लूजन जो है डेफिनेट कंक्लूजन गलत है, क्योंकि अभी हमने देखो पिछले क्लास में से डेफिनेट कंक्लूजन है उसी के क्वेश्चन है। अगले सेशन में हम पॉसिबिलिटी के कंक्लूजन भी कर लेंगे, वो एमसीक्यूज के ही थ्रू कर सकते हैं।
नेक्स्ट है सम चेयर्स आर पिक्चर्स, कुछ चेयर्स पिक्चर है, डायरेक्ट रिलेशन नहीं गिवन, तो ये भी गलत है, ठीक है। सम टेबल्स आर पिक्चर, कुछ टेबल्स पिक्चर्स हैं, तो ये भी क्या बनेगा, ये भी गलत, क्योंकि रिलेशन नहीं पता। तो इसमें से हमारा कोई भी फॉलो नहीं कर रहा, यहाँ पे आपका नन फॉलो आएगा, ठीक है जी। I hope आपको समझ आया होगा क्वेश्चन, ठीक है। और जिन्होंने ऑलरेडी गो थ्रू कर लिया पिछले कॉन्सेप्ट को, तो वो क्या किया करें, पॉज कर लिया करें थोड़ी देर के लिए वीडियो और क्वेश्चन को अटेम्प्ट करके देखा करें, ठीक है। वैसे क्या होता है कि आपको सिर्फ चार ही कंक्लूजन आते हैं, बट मैंने पांचवा कंक्लूजन यहाँ पे रखा कि ज़्यादा जितने भी ज़्यादा इसमें बन पाए आपके, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पे कंक्लूजन आपको स्टेटमेंट गिवन है, सम बॉक्सेज आर वॉल्स, कुछ बॉक्सेस बॉल हैं, ये वॉल है, और आगे है नो वॉल इज रोड, कोई भी वॉल रोड नहीं है। और नेक्स्ट है ऑल रोड्स आर रिवर, जितने भी रोड्स हैं वो रिवर्स हैं, ठीक है। तो कंक्लूजन देखिए अब सब सबसे पहले सम रिवर्स आर वॉल, क्या कुछ रिवर्स वॉल हैं? रिवर का रिलेशन वॉल से क्या है, इसकी तरफ से तो सम नॉट है, तो सम नॉट होने की वजह से ये कंक्लूजन तो गलत बनेगा ना। सम रोड्स आर बॉक्सेस, कुछ रोड्स बॉक्सेस हैं, कुछ रोड बॉक्सेस हैं, रोड का रिलेशन वॉल से क्या है, इसकी तरफ से पूरा नेगेटिव, तो रोड का सिर्फ वॉल तक ही पता है या बॉक्स के थोड़ा सा ये जो पार्ट है इसके लिए पता है, नेक्स्ट में के लिए नहीं पता, पूरे बॉक्स के लिए इसका रिलेशन नहीं पता, ठीक है। तो जितने भी रोड्स हैं वो बॉक्स के थोड़े पार्ट के लिए नेगेटिव हैं, तो ऐसा कोई कंक्लूड जो भी कीवर्ड है एग्जिस्ट नहीं करता हमारे सिलॉक्स में, तो इसकी वजह से क्या आएगा, इसकी तरफ से अननोन रिलेशन में काउंट होगा, तो ये तो गलत बनेगा। थर्ड है नो वॉल इज रिवर, कोई भी वॉल रिवर नहीं है, वॉल का जितना भी पार्ट है वो नेगेटिव है रोड के लिए, और रोड जो है रिवर का कितना पार्ट बनता है, थोड़ा सा, अब थोड़ा सा पार्ट बन रहा है तो ये भी सेम ही रिलेशन आ गया कि वॉल का रिलेशन जो है रिवर के लिए, रिवर के थोड़े पार्ट के लिए नेगेटिव है, ठीक है, जितना भी वॉल का पोर्शन है, तो इसलिए इसकी तरफ से भी ये अननोन रिलेशन में काउंट होगा। तो ये तीनों के तीनों गलत, मतलब क्या आएगा, इसमें से कोई भी फॉलो नहीं करेगा। बट आप देखिए यहाँ पे some rivers are walls, no wall is river. अब आप देख सकते हैं एलिमेंट सेम है, ठीक है, मैं आपको इधर और क्या बता चुका हूँ ऑलरेडी, और साथ ही साथ क्या है इसमें सम और नो, मतलब एक पॉजिटिव एक नेगेटिव है और दोनों के दोनों इंडिविजुअली गलत है, तो इधर और मतलब पहला और तीसरा इधर और में बनेगा, ठीक है। आई ये जो है गो थ्रू कर लेना कॉन्सेप्ट को, ठीक है, क्योंकि बार बार ये चीज़ें जो आपको आती रहेंगी इधर और के केस में बनेगा। एक तो बनता है सम और नो का, दूसरा बनता है ऑल और सम नॉट का, ठीक है। नेक्स्ट देखिए इसमें जो स्टेटमेंट गिवन है, गिवन क्या है, ऑल शर्ट्स आर हैट्स, जितने भी शर्ट्स हैं वो हैट्स हैं।
hats and no hat is suit, ये कोई भी हैट सूट नहीं है। And all ring, some rings are suits, कुछ रिंग्स सूट्स हैं। And all rings are bangle, जितने भी रिंग्स हैं वो बैंगल्स हैं। तो पहला कंक्लूजन देखिए, यहाँ पे कंक्लूजन है सम रिंग्स आर हैट्स, कुछ रिंग्स हैट्स हैं क्या? इसमें रिंग का, रिंग की तरफ से हैट के लिए तो सम नॉट चलेगा। अब देखिए इसमें कलर के थ्रू आपको ज़्यादा समझ आएगा। ये वाला पोर्शन जो है नेगेटिव है किसके लिए, हैट के लिए। तो रिंग्स, जो रिंग का रिलेशन है हैट के लिए वो तो बनेगा सम नॉट, बट आगे देखिए यहाँ पे सम रिंग्स आर हैट्स, तो ये गलत बनेगा। सेकंड है सम बैंगल्स आर सूट्स, कुछ बैंगल्स सूट्स हैं, तो ये बन रहा है सम रिलेशन, ये सही है। नो रिंग इज हैट, कोई भी रिंग हैट नहीं है। रिंग का रिलेशन हैट से क्या है, रिंग का रिलेशन जो हैट से है वो क्या बन रहा है, वो बन रहा है सम नॉट, बट यहाँ पे क्या गिवन है इसमें नो, तो ये भी गलत। इसके केस में भी क्या होगा, यहाँ पे देखिए रिंग रिंग हैट हैट, ये एलिमेंट सेम और दोनों ही गलत है, और एक सम है और एक नो है, तो ये पहला और तीसरा क्या बनेगा, ये फिर से आपका इधर और में आएगा, तो ये ऑप्शन फोर जो है इसका आंसर बनेगा। ठीक है जी। तो साथ ही साथ अपने रिवाइज भी करते रहना कॉन्सेप्ट को, और कोई भी आपका डाउट है वो आप इसमें इवन जो नेक्स्ट क्लासेस में भी पूछ सकते हैं। ठीक है, आपको ये अलाउ किया हुआ है तो आप इसको कर सकते हैं। जैसे कि आपका ये क्वेश्चन है यहाँ पे, some skies are rains, some rains are stars, all stars are planets, all planets are clouds. Some skies, कुछ स्काई रेन्स हैं, and some rains are stars, कुछ रेन्स स्टार्स हैं, और आगे है ऑल स्टार्स आर प्लैनेट, जितने भी स्टार्स हैं वो प्लैनेट्स हैं, और ऑल प्लैनेट्स आर क्लाउड, जितने भी प्लैनेट्स हैं वो क्लाउड्स हैं। ठीक है, तो अब आप देखिए इसमें conclusion, some clouds are rains, कुछ क्लाउड्स रेन्स है, यस ये बन रहा है, सही है। और प्लैनेट्स आर स्काई, जितने भी प्लैनेट्स हैं वो स्काई हैं, नहीं प्लैनेट का स्काई से रिलेशन ही नहीं पता, तो ये गलत है। सम प्लैनेट्स आर रेन्स, कुछ प्लैनेट्स रेन्स है, ये सही है। तो पहला और तीसरा ऑप्शन सेकंड ये बन रहा है। ठीक है, तो देखिए आपको पता है कि जब आप एक बार गो थ्रू कर लेंगे क्वेश्चन को तो आपको ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। यहाँ पे तो मैं आपको समझा रहा हूँ, बट एग्जाम में क्या करना है, आपने डायग्राम बनाया है, डायरेक्टली आपने क्वेश्चन के टिक करना है उसमें कि कौन सा इसका आंसर बन रहा है। ठीक है, वहाँ पे गिवन होगा एक से तीन या एक से चार भी आपको वहाँ पे कंक्लूजन हो सकते हैं, तो आपने प्रिपेयर्ड रहना है, किसी भी तरह का क्वेश्चन बन सकता है, इवन आपको पॉसिबिलिटीज भी बन सकती हैं। ओनली ओनली फ्यू के क्वेश्चन भी आपने एक बार गो थ्रू करने हैं। ठीक है, जो कि मैं आपको नेक्स्ट क्लासेस में भी करवाऊंगा, खुद मैं करवाऊंगा उसको, डोंट वरी, बट आपने फॉलो करना है जो भी इसमें चीज़ें बताई जाती हैं। ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन ये आपके सामने है, क्या गिवन है, ऑल स्पून्स आर बॉल्स, ऑल स्पून्स, जितने भी स्पून्स हैं वो क्या है, बॉल्स। और आगे है ऑल बॉल आर पैंस, ये पैंस है। फिर है all pens are sticks, sticks है। और नेक्स्ट है ऑल स्टिक्स आर नाइफ्स, तो इस तरह से यहाँ पे आ गया नाइफ। तो आपको बस याद रखना है कि अंदर से बाहर की तरफ रिलेशन क्या बनेगा, ऑल एंड सम जो होगा ट्रू होगा, और बाहर से अंदर क्या ट्रू होगा, सिर्फ सम। बस इन चीज़ों पे ध्यान देना है, यही ट्रू होंगे। इसके अलावा जो नेगेटिव होंगे वो गलत बनेंगे। जैसे some knives are pens, knife का कुछ हिस्सा पेन बनना है, बाहर से अंदर some, some sticks are balls, sticks का कुछ हिस्सा बॉल बन रहा है, यस सही है। सम पेन्स आर स्पून्स, ये भी सही बना है। तो क्या आएगा इसमें, all one two and three follow, तो ये इसका आंसर। देखिए अब नन ऑफ दिस, मान लो अगर यहाँ पे ये ऑप्शन ना होती, ठीक है, कोई और ऑप्शन होती तो क्या होता, हम उसको ढूंढते, वो ना मिलती तो क्या आता, none of this. Okay, none follow किस केस में आता है, जहाँ पे कोई भी आपका कंक्लूजन फॉलो नहीं कर रहा। ओके, तो ये नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आपका होमवर्क है, इसका आपने मुझे आंसर बताना है, ठीक है। ये पांच आपको दिए गए आंसर्स, इसका आंसर मुझे आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे कि क्या इसका आंसर बनेगा, ठीक है। एंड uh, अभी के लिए हम इसको क्लोज करते हैं। एंड अभी मैं आपको बताना चाहता हूँ माइक्रो कोर्सेज के बारे में। तो माइक्रो कोर्सेज क्या है? माइक्रो कोर्स जो होते हैं ये छोटे कोर्सेज हैं, abhipedia की एक पहल। देखिए क्या है, अगर आप चाहते हैं कि कोई भी एग्ज़ाम को क्लियर करना है तो आपको पता है कि उसमें डिफरेंट सब्जेक्ट्स हैं और डिफरेंट सब्जेक्ट्स में डिफरेंट टॉपिक्स हैं। तो आपको कोई भी टॉपिक अगर मान लो थोड़ा टफ लगता है, आप चाहते हो कि उसको मैं अच्छे से करना चाहता हूँ, अच्छे से करना है मुझे, और क्योंकि उसके क्वेश्चंस आते हैं एग्ज़ाम में, तो मेरा मतलब ऐसा होना चाहिए कि उसके सारे तरह के क्वेश्चन जो है निकलने मतलब होने चाहिए वहाँ पे। तो इसके लिए आपको क्या करना है, सिंपली abhipedia के पोर्टल पे जाना है और abhipedia के पोर्टल पे जाके आपने माइक्रोवर्स पे जाना है। माइक्रोवर्स पे जाके आपको वहाँ पे मिलेगा माइक्रो कोर्सेज जो भी गिवन होंगे, डिफरेंट सब्जेक्ट है, डिफरेंट आपको छोटे कोर्सेज मिलेंगे और ये बहुत ही कम प्राइस पे होता है, बहुत ही कम प्राइस पे, ठीक है। कि देखिए अब आपको ऐसा तो चीज़ें कोई भी अवेल नहीं करे, कोई भी ऐसे मैंने देखा नहीं कोई इंस्टीट्यूट आपको इस तरह की फैसिलिटी अवेल कर रहा है। आपको वहाँ पे क्या करना पड़ता है, या तो आपको पूरे जो है जितने भी कोर्स हैं, मतलब जितने भी सब्जेक्ट उनका पूरा कोर्स लेना पड़ता है जो कि बहुत महंगा पड़ता है, या आपको क्या करना पड़ता है एक जो है पूरे सब्जेक्ट का कोर्स लेना पड़ता है, वो भी ऑब्वियसली महंगा ही होगा। बट अगर एक टॉपिक का कोर्स लेना तो वो कोई भी आपको प्रोवाइड नहीं कर रहा, वो चीज़ें आपको प्रोवाइड करना है सिर्फ और सिर्फ abhipedia। abhipedia आपको इसमें छोटे कोर्सेज में प्रोवाइड कर रहा है वीडियोस, और वीडियोस में क्या होगा आपका बेसिक से हाई लेवल का।
हाई लेवल का आपको इसमें बताया जाएगा। प्लस वीडियोस के बाद मिलेंगे आपको इसके साथ में पीडीएफ नोट्स, और पीडीएफ नोट्स के अलावा क्या मिलेगा आपको, आपको मिलेंगे एमसीक्यूज, बहुत सारे एमसीक्यूज। मतलब ऐसे लेके चल सकते हैं कि एमसीक्यूज का आप यूज़ कर सकते हैं एज टेस्ट सीरीज, छोटी सी टेस्ट सीरीज। बहुत सारे एमसीक्यूज होंगे, जैसे कि आप एक टॉपिक के आपको 200 एमसीक्यू मिल गए तो 200 एमसीक्यूज मोर देन इनफ होंगे उस टॉपिक को इन डेप्थ समझने के लिए। बट क्योंकि क्या है, हमें बहुत सारे रिक्वायरमेंट रहती है, बहुत जो है हमें इसमें क्वेश्चंस करने पड़ते हैं, बट आप इसका यूज़ कर सकते हैं बेस्ट वे से, और वो भी बहुत ही कम प्राइस पे। देखिए क्या होता है, कोई भी इन्वेस्टमेंट, स्टडी में इन्वेस्टमेंट मेरे हिसाब से तो आपके फ्यूचर के लिए होती है, और फ्यूचर लाइफ को अगर आपने सिक्योर करना है तो आपको अपनी स्टडी पे ध्यान देना पड़ेगा, और साथ ही साथ जो भी टिप्स एंड ट्रिक्स आपको टीचर्स बता रहे हैं, आपके जो भी मेंटोर्स बता रहे हैं, उनको आपको फॉलो करना है, ठीक है। आप तभी अपने जो है एग्ज़ाम को क्लियर कर पाएंगे और मोटिवेटेड रहेंगे और मेहनत करते रहेंगे तो आपका एग्ज़ाम क्लियर होगा, ठीक है। क्या होता है कि आपको टेन परसेंट जो है हमारी मेहनत रहती है, नाइन्टी परसेंट आपकी। सिंसियरली काम करेंगे और अच्छे तरीके से काम करें, स्मार्टली जो है वर्क करेंगे। हार्ड वर्क तो करना है बट स्मार्ट वर्क, स्मार्टली उसको करना है, और वो चीज़ जो है प्रोवाइड कर रहा है अपना abhipedia आपको, ठीक है। तो इसी के साथ हम इस सेशन को क्लोज करते हैं, और जो भी मैंने क्वेश्चन आपको दिया उसको कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें, ठीक है। And that is all for now. Thank you so much for your cooperation and be sure to like this video and subscribe our channel.